नमस्कार दोस्तो, हमारी यूटुब चैनल में आपका स्वागत है। बहुती खास है। आज मैं आपको बताउंगा ट्रास्फॉरमर्स के डेटा। जिया दोस्तो, तो यह हमारा पहला पार्ट है और भी पार्ट इस पे आएंगे डेटा पे तो आज मैं आपको छोटे ट्रास्फार्मर का डेटा बताऊंगा जैसे कि 24 वोल्ट, 5 वोल्ट, 12 वोल्ट, 9 वोल्ट आधी के ठीक है तो वीडियो को धान पूरा क्लाश तक देखना है पूरी वीडियो देखना है बिना स्किप की दोस्तो मेरे पास एक छोटा सा ट्रास्फार्मर है मैं थोड़ा सा आपको समझा दू क्योंकि मेरे चैनल पे ट्रास्फार्मर की वीडियो अब तक अपलोड हमने नहीं किया आगे हम इसको कैसे बानते हैं, ट्रास्फार्मर को कैसे बनाते हैं तो उस पे हम वीडियो अप्लोड करेंगे तो देखिए यहाँ पर पत्ती लगी हुई है दो तरह की पत्ती होती है एक यहाँ पर E बना देख रहे हैं आप इस तरह की एक I E और I इन दोनों पत्ती को लेमिनेशन बोलते हैं दोस्तो लेमिनेशन ठीक है तो यह उपर नीचे फसाई जाती है और इनके बीच में एक यह देखिए बोबिन होता है इसको बोबिन बोलते हैं जिस पे की तार लपेटा जाता है दो तरह से एक तार नीचे लपेटा जाता है एक तार उपर लपेटा जाता है जो नीचे सबसे पहले लपेटा जाता है तार उसको प्राइमरी क्वाइल बोलते हैं और जो उपर लपेटा जाता है उसको सेकेंटरी क्वाइल बोलते हैं तो जो primary coil होती है उसमें हम 220 voltage डालते हैं और जो उपर का जो होता है उसमें हम voltage लेते हैं जो transformer मैं आपको बता रहा हूं वो AC से DC convert करते हैं यानि कि 220 AC से अलग-अलग DC voltage बनाते हैं तो यह मैंने छोटा सा इसका transformer के बारे में बताया है तो अब इसका data आप देख लिए जी अच्छे से और इसका screen suit आप ले सकते हैं ठीक है दोस्तो तो यहां पर देखिए सबसे पहले यहां पर देख लिए दीखी primary coil secondary coil दो तरह की coil ठीक है तो यहां पर पहली से primary है secondary है तो यह जो data है पहला 24 volt एक ampere का transformer बनाने का है तो यहां पर 24 volt एक ampere के दो तरह की transformer बनाए जाते हैं एक तो चार तार वाला एक पांस तार वाला पांस तार वाला क्या करता है कि डबल 24 voltage निकालता है ठीक है 24 voltage निकालता है प्लस में और 24 voltage निकालता है बतलब डबल काम कर सकता है और यह जो वाला है single 24 volt निकालता है तो पहले single वाले का data देख लीजिए 24 volt 1 ampere में single वाले का है primary coil में हम voltage देंगे 220 ठीक है जो कि हमको देनी है 220 पर यह सारे transformer तो primary coil में हम ट्रन करेंगे 34 नंबर गेज से 34 नंबर गेज से 1750 ट्रन हम करेंगे ठीक है 1750 ट्रन 34 नंबर गेज से करेंगे primary coil में जिसमें हम 220 voltage डालते है फिर उसके उपर जो तार लपेटा जाएगा secondary coil में उसमें हम ट्रन देंगे 200 ट्रन देंगे 20 नंबर गेज से ठीक है तब 24 वल्ट निकलेगा तो यह तो हो गया simple single 24 का यहाँ पर एक side 0 निकल रही है यहाँ पर हम एक side 0 डाल रहे है यानि कि minus 0 मतलब minus और यहाँ पर 220 डाल रहे है तो हमने 220 voltage डाले और यहाँ पर 24 voltage निकल गए एक side अब दूसरी side 0 निकल गए ठीक है क्योंकि यहाँ पर 0 है यह minus हो गया प्लस हो गया अब यहाँ पर 24 निकलेंगे ठीक है तो इसमें भी जो primary coil है उसमें 1750 टन करने 34 नंबर से same to same बाकी जो उपर का जो तार डलेगा उसमें देख लीजे यहाँ पर 3 तार हो जाते है इसमें 2.0 voltage 24 voltage यहाँ पहला 24 voltage और बीच में 0 voltage फिर 24 voltage ठीक है तो बीच का तार आप यूज करके एक अर्थ का यूज किया और यहाँ पर 24 voltage ले सकते हैं और फिर यहाँ पर अर्थ का यूज किया यहाँ पर 24 voltage ले अब यह दो transformer को काम अकेला कर लेगा अगर double जैसे कि आपको कोई चीज चलानी है तो आपके तो इसके अंदर सबसे पहले 200 current करने है 23 नमबर तार से 23 नमबर तार से 200 current किये फिर बीच में लूप छोड़ा 0 के लिए लूप छोड़ा फिर 200 current किये 23 नमबर तार से तो इस तरह 24 volts उपर निकले 24 Volt यहाँ पर निकले बीच में 0 volts अब 24-24 को अगर आप 0 volts को यहाँ पर माइन चोबिश दू 48 वोल्टेज का भी हो जाता है ठीक है यहां पे और यहां पे आप यूज करते हैं तो इस कंडिशन में ठीक है दोस्तों और यहां पे बोबिन जो होता है उसका साइज होता है यहां पे बोबिन का साइज 8 इंच है ठीक है और जो लेमिनेशन है वो 15 नमबर है त किसी दिन अलग वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा तो उम्मीद करता हूँ कि इसमें आपको समझ में आया होगा अब मैं जल्दी से सारे डेटा आपको दिखा देता हूँ तो यह है 24 वोल्ट एक एंपियर का डेटा यहाँ पे देखिए 24 वोल्ट अब 2 एंपियर का डेटा है 2 एंपियर वालों में जो सिंगल 0-24 वाला है उसमें प्राइमरी कॉयल में 13-50 टरण करने है ठीक है और 13-50 टरण करने है sorry 13-15 टरण करने है और यहाँ पे 31 नमबर गेज से करना है ठीक है और यहाँ पे जो सेकेंटरी कोईल है उसमें डेड़ सो टरन करने है 19 नमबर से यहाँ पे अगर आप डबल 24 का बनाना चाहते हैं तो प्राइमरी में वही 1315 टरन करने है 31 नमबर गेज से और यहाँ पे 114 टरन करने है 20 नमबर से जीरो वोल्टेज के लिए और फिर 114 टरन करने है 20 नमबर से ठीक है 24 वोल्ट 2 अमपेर का यह बन जाता है अब देखिए दोस्तो अगला है 24 वोल्ट 3 अमपेर का इसमें 0 चोबिस का बनाने के लिए आपको प्राइमरी कोईल में 1200 टरन देने है 28 नमबर गेज से और सेकेंडरी कोईल में 135 टरन देने है 18 नमबर गेज से और डबल 24 का बनाने के लिए प्राइमरी में सेम रहेगा 12 टरन 28 नमबर से और सेकेंडरी में 135 टरन देने 19 नमबर से फिर एक लूप देना फिर 135 टरन करने 19 नमबर से ठीक है अब अगला है 24 वोल्टेज 5 एंपियर का तो यहाँ पर 5 एंपियर का मैं बता रहा हूं तो 0-24 के लिए आपको प्राइमरी कोईल में 850 ट्रन देने है 26 नमबर से सेकेंडरी में देने है 95 ट्रन 16 नमबर से आपका 24 वोल्ट निकलेगा डबल 24 का बनाने के लिए आपको प्राइमरी कोईल में 830 ट्रन देने है 26 नमबर से और यहाँ पर सेकेंडरी के अंदर पिच्चान में ट्रन देने है 17 नमबर से फिर एक लूप छोड़ना है फिर पिच्चान में ट्रन देने है फिर 17 नमबर से ठीक है एक लूप छोड़ना हो बीच में अब आ जाता है दोस्तो 18 वोल्टेज का ठीक है अठारा वोल्टेज का 500 मेह का तो इसको बनाने के लिए सिंगल 18 वोल्ट बनाने के लिए आपको प्राइमरी कॉयल में अठास्कों छबनें के लिए आपको अठास्चा नमबर से प्राइमरी में स्किन्डरी में 18 वोल्ट यहां पे आता है और एक लूप देना फिर 205 तरन देनें आपको 26 नमबर से तो इस तरह से डबल अठारा खो जाता है यहाँ पे lamination और bovin number आप देख सकते हैं ठीक है 0.75 इंच और यहाँ पे 23 number lamination अब है 18 volt एक ampere का ठीक है वो आधा ampere का था यह एक ampere का आपका है तो इसमें single 18 बनाने के लिए आपको primary में 2040 टरन देने होंगे और 36 नमबर से सेकेंडरी में आपको 175 टरन देने होंगे 25 नमबर से ठीक है 0.9 इंच का यहाँ पे bovin है 31 नमबर lamination है और डबल अठारा का बनाने के लिए primary में देने है 2040 टरन 26 नमबर से सकेंडरी में देने एक 155 टरन 23 नमबर से फिर एक लूप देना है एक 155 टरन फिर देने है वही 23 नमबर गेस से उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाता है ठार वोल्ट दो एंपियर का तो सिंगल अठारा बनाने सिंगल अठार वोल्टेज बनाने के लिए आपको primary coil में देना है 1350 टरन 32 नमबर से और सेकेंडरी में देना है गया 115 टरन 19 नमबर से और आपका बोबिन का साज रहेगा एक पॉइंट 25 इंच 15 नमबर लेमिनेशन ओडल 18 बनाने के लिए आपको 1350 टरन देने प्राइमरी में 32 नमबर से सेकेंडरी में आपको देने 115 टरन 20 नमबर से फिर एक लूप फिर 115 टरन 20 नमबर से इस तरह से ठीक है उसके बाद दोस्तो 18 वोल्ट 3 एंपियर 18 वोल्ट 3 एंपियर का बनाने के लिए आपको सिंगल 18 बनाना है तो आपको प्राइमरी में 1325 टरन देने हैं 30 नमबर से और आपको सेकेंडरी में 115 टरन देने हैं 18 नमबर से बोबिन रहेगा एक पॉइंट 3 का चार नमबर लेमिनेशन और यहाँ पे डवल 18 बनाना चाहते हैं डवल 18 तीन एंपियर का तो यहाँ पे प्राइमरी में 1325 टरन देने हैं 30 नमबर से और यहाँ पे फिर 115 टरन देने हैं 19 नमबर से फिर एक लूप छोड़ना है फिर 115 टरन 19 नमबर से उसके बाद दोस्तो 18 वोल्ट 5 एंपियर का बाद करते हैं 18 वोल्ट सिंगल बनाना है आपको 5 एंपियर में तो प्राइमरी में 970 टरन देने है 27 नमबर से और सेकेंडरी में 85 टरन देने है 16 नमबर से ठीक है बोबिन साइज 1,5 इंच 3 नमबर लेमिनेशन और डबल अठारा का बनाना है तो प्राइमरी में 97 टरन 27 नमबर से और सेकेंडरी में 85 टरन 17 नमबर से फिर एक लूप ठीक है माइनस के लिए या 0 वोल्ट के लिए 85 टरन 17 नमबर से फिर और 15 वोल्ट की बात आती है 15 वोल्ट 500 एमेच ठीक है मेच का बनाने के लिए सिंगल 15 बनाने के लिए आपको 31 30 टरन देने है प्राइमरी में 41 नमबर गेज से वो सेकेंडरी में देने है 225 टरन ठीक है 225 टरन 24 नमबर से 0.75 साइज रहेगा बोबिन का इंच में 23 नमबर लेमिनेशन रहेगा डबल 15 का बनाना है तो 31 30 टरन 41 नमबर से प्राइमरी में सेकेंडरी में 225 टरन 26 नमबर से फिर एक लूप फिर 225 टरन 26 नमबर से उसके बाद दोस्तों बारी आती है 15 वोल्ट एक एंपियर की 15 वोल्ट एक एंपियर के लिए सिंगल पंदरा में बनाना चाहते हैं तो आपको 2200 टरन देने हैं 37 नमबर गेस से प्राइमरी में और सेकेंडरी में 160 टरन करने हैं 22 नमबर से और डबल 15 का बनाना है तो 2200 टरन प्राइमरी में 37 नमबर से और 160 टरन सेकेंडरी में 23 नमबर से फिर एक लूप फिर 160 टरन फिर 23 नमबर गेस से ठीक है तो यहाँ पर एक लूप आपको छोड़ड़ा है यहाँ पर 160 टरन और यहाँ पर 160 टरन ठीक है पीच में लूप हो जाता है आपका माइनस कर सकते हुइ यहां पे 1 इंच का बोबिन लेमिनेशन तेज़ नंबर तो यहां पे 1 A थी 15 V एक एंपियर अब 15 V तीन A के बाद है तो सिंगल बनाने के लिए सिंगल बोबिन पंदरा बनाने के लिए 1366 Trun 31 नंबर से प्राइमरी में सेकेंडरी में, सोट रन, 18 नमबर से, 1.25 बोबिन साइज, 15 नमबर लेविनेशन, और डवल पंदरा का बनाना है, 13.85 टरन, 31 नमबर से प्राइमरी में, और सेकेंडरी के अंदर आपको देना है, सोट रन, 19 नमबर से, फिर लूब, फिर सोट रन, ठीक है, उसी गेज से, 19 नमबर से, सेम गेज से, तो प्राइमरी क्वाइल में, आपको यहां पर चेंज नहीं करना होता है, लगबग थोड़ा बहुत कर सकते हैं, अपनी मर्जी से, अगर तार डालने में कोई दिक्कत आती ह है तो, तो यहां पर बात करते हैं, 12 वोल्ट, 500 मह, ठीक है, 12 वोल्ट, 500 मह का, तो यहां पर 12 वोल्ट, सिंगल बनाना है, तो 3500 टरन, 43 नमबर से, प्राइमरी में, और सेकेंडरी के अंदर आपको 200 टरन करने हैं, 25 नमबर से, और यह आपका साइज रहेगा, 0.687, बोबिन क और यहां पर नमबर रहेगा, 24, डबल बारा बनाना है, डबल बारा बनाना है, तो प्राइमरी में, 3500 टरन देने हैं, 43 नमबर से, और सेकेंडरी के अंदर 200 टरन, 26 नमबर से, फिर लूप, फिर 200 टरन, 26 नमबर से, उसके बाद दोस्तों, 12 वोल्ट, 1, एम्पियर का आपको बनाना है, 12 वोल्ट का बनाना है, एक एम्पियर में, तो प्राइमरी में आपको, 2460 टरन दे देने हैं, 40 नमबर से, सेकेंडरी में, 140 टरन, 22 नमबर से, और आप डबल बारा बनाना चाते हैं, तो प्राइमरी में, 2460 टरन, 40 नमबर से, सेकेंडरी में, 140 टरन, 23 नमबर से, फ और उसके बाद दोस्तो 12 वोल्ट 2 एंपियर की हम बात करते हैं 12 वोल्ट 2 एंपियर की तो 12 वोल्ट 2 एंपियर में सिंगल 12 का बनाना है तो यहाँ पे 1750 तरन 34 नमबर से primary coil और secondary तार जो लपेटा जाएगा उसमें short run करने है 19 नमबर से, बोबिन 1 इंच, लेमनेशन 15 नमबर और double 12 का बनाना है double 12 दो एपियर का तो 1750 तरन 34 नमबर से primary coil, secondary coil में short run 20 नमबर ये से फिर एक लू फिर 100 टरन 20 नमबर से उसके बाद दोस्तों 12 वोल्ट 3 एंपियर में आपको बनाना है और single बनाना है तो आपको 1680 टरन 32 नमबर से primary में और secondary में पिक्चार में टरन 17 नमबर से बोबिन साइज 1 इंच 15 नमबर नलेमी नेशन और double 12 का आपको बनाना है उसके बाद आप 1600 सीट रन 32 नमबर से primary में दे सकते हैं secondary में 95 नमबर से फिर एक लूप फिर 95 नमबर से उसके बाद दोस्तों 12 वोल्ट 5 एंपियर बनाना है तो खाली बारे की बात करेंगे सिंगल बारा की तो 1190 टरन 39 नमबर से primary में और secondary में 17 टरन 16 नमबर से और बोबिन साइज एक इंच 15 नमबर लेमिनेशन और डबल बार आपको बनाना है डबल बार आपको बनाना है 1190 टरन ठीक है 1190 39 नमबर से और यहाँ पे secondary के अंदर 70 टरन 17 नमबर से फिर लूप 70 टरन 17 नमबर से दोनों के अंदर lamination और bovin रहेगा और primary coil same ही रहेगी बाकी secondary coil में change होगा gauge में change होगा, turn में change होगा यहापे 9 volt 300 mH की बात करते हैं 9 volt 300 mH थोड़ा सा रोशनी कर देता हूँ शायद आपको देखने में दिक्कत आ रही होगी थोड़ा दे रहा था तो 9 volt 300 mH बनाने के लिए सिंगल 9 volt बनाने के लिए आपको 5360 run 44 नंबर से primary में देने है secondary में 235 run 27 नंबर से आपको देने है bovin 0.625 इंच का रहेगा और 17 नंबर lambi nation और double no voltage के बनाने है तो आपको यहाँ पे primary में 5360 run 44 नंबर से और secondary में आपको देने है 235 run 39 नंबर से फिर एक loop फिर 255 run 39 नंबर से उसके बाद बात करते हैं दोस्तों अगला 9 volt 500 mH ठीक है यह 500 mH है यहाँ पे सिंगल बनाने के लिए सिंगल 9 volt बनाने के लिए 4040 run 43 नंबर से और primary में secondary में करते हैं 145 run 25 नंबर से lamination 0.625 और sorry bobin 0.625 और lamination 12 नंबर और यहाँ पे डबल 9 का बनाना चाते हैं तो primary में भाई देने हैं 4040 टरन 43 नंबर से और secondary में secondary कोयल में आपको 175 टरन 26 नंबर से फिर एक loop फिर 145 टरन 26 नंबर से देने हैं ठीक है उसके बाद बात करते हैं 9 वोल्ट 750 एम एच की तो single बनाने के लिए 33 टरन करने 333 ठीक है 333 टरन 41 नंबर गेज रहेगा और यहाँ पे 145 टरन रहेंगे secondary में और 24 नंबर गेज से 0.625 बुबिन साइज बारा लेमिनेशन नंबर और डबल नाइन बनाने के लिए डबल नाइन 750 एम इच बनाने के लिए 33 टरन प्राइमरी में 41 नंबर से और secondary के अंदर 145 टरन 25 नंबर गेज से बीच में एक लूप छोड़ना है और फिर 145 टरन करने हैं 25 नंबर से उसके बाद दोस्तों 9 वोल्ट एक एमपियर का बात करते हैं 9 वोल्ट एक में आपको करना क्या है कि 28 65 टरन करने हैं 49 नंबर से प्राइमरी में सेकेंडरी में 125 टरन 22 नंबर गेज से लेमिनेशन 23 0.25 के बोबिन और डबल ना डबल नाइन बनाने के लिए आपको करना क्या है 28 65 टरन 49 नंबर से प्राइमरी में सेकेंडरी में 125 टरन 23 नंबर से फिर लूप 125 टरन फिर 23 नंबर से उसके बाद दोस्तो 7.5 वोल्टेज का ट्रास्फॉर्मर 7.5 यानि कि 7.5 वोल्ट का ट्रास्फॉर्मर 300 एमिज में बनाने के लिए सिंगल आपको बनाना है 7.5 का तो प्राइमरी कॉयल में आपको 57 100 टरन रखने 45 नंबर से और सेकेंडरी में आपको 200 टरन रखने है 26 नंबर से ठीक है और यहाँ पर डबल साड़ साथ का बनाना है डबल वोल्टेज में तो यहाँ आपको आपकी जो प्राइमरी है सेम रहेगी प्राइमरी सेम रहेगी बाकि सेकेंडरी जो है secondary के अंदर आपको कर देना है 239 नमबर से फिर एक loop फिर 239 नमबर से तो यहाँ पर primary सेम रहती है इसलिए मैं एक की बोलूँगा ठीक है क्योंकि वीडियो फिर ज्यादा बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है ज्यादा बोलता हूं तो साड़े साथ का यह है फिर साड़े साथ वोल्टेज का पानसो एमेज में है तो primary में आपको single बनाने के लिए ठीक है single बनाने के लिए 4450 टन करने है 44 नमबर से 0.6 का बोबिन 12 का लेमिनेशन और यहाँ पर secondary में आपको 160 टन करने सिंगल में 25 नमबर यह से single में अगर आप इसको double में बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको primary सेम रखने है secondary में 160 टन 26 नमबर से फिर लूप 160 टन 26 नमबर से ऐसे कर तकते हैं उसके बाद दोस्तों 7.5 वोल्टेज 750 एमेज का अगर आप बनाना चाहते हैं सिंगल में तो 366 टन 42 नमबर से प्राइमरी secondary में 120 टन 23 नमबर से और आपका लेमिनेशन चोतर 0.68 का बोबिन और इसको डबल का बनाना चाहते हैं तो प्राइमरी सेम secondary जो रहेगा secondary के अंदर 120 टन 24 नमबर गेज से फिर एक लूप फिर 120 टन 24 नमबर से उसके बाद 6 वोल्ट पर आजाते हैं तो 6 वोल्ट का transformer है 300 में 6 वोल्ट 300 मेंच पर बात करते हैं सिंगल बनाना चाहते हैं तो आपको प्राइमरी में 6450 टन देने 45 नमबर से secondary में 156 टन 33 नमबर से आपको देना है आधा इंच का बोबिन रहेगा 17 नमबर लेमिनेशन रहेगा और डबल 6 का बनाना चाहते हैं डबल 6 वोल्टेज का तो primary से secondary में 156 टन 39 नमबर से 156 टन फिर 39 नमबर से बीच में लूग उसके बाद दोस्तो 6 वोल्ट 500 मेंच का बनाना चाहते हैं 53 सत्ता टन कर देना है 53 सत्ता टन 43 नमबर से 115 चोविस नमबर गेज से 115 टन सोरी 155 टन 24 नमबर से यहाँ पर secondary कॉयल में डाल देना है यहाँ पर डबल 6 का बनाना चाहते हैं तो आपका जो primary है सेम रहेगा secondary में 155 टन 26 नमबर से और यहाँ पर लेमिनेशन और बोबिन लिकाई हुआ है तो आप इसका screen suit आप ले सकते हैं आराम से नो प्रोब्लम उसके बाद आ जाते हैं 6 वोल्ट 750 एमेच पे ठीक है 6 वोल्ट 750 एमेच पे आ जाते हैं तो इसमें दोस्तो सिंगल बनाना चाहते हैं सिंगल तो आपको करना क्या है कि यह primary होती है उसमें 420 टन देने 43 नमबर से 120 टन secondary में देने 120 टन 23 नमबर से सिंगल 6 वोल्ट बन जाएगा और यहाँ पर double में बनाने चाहते हैं तो primary सेम रहेगा secondary में 120 टन आपको कर देने 24 नमबर से फिर लूप फिर 120 टन 24 नमबर से अब 6 वोल्ट एक एंपियर का बनाना चाहते हैं 6 वोल्ट एक एंपियर का तो इसमें आपको सिंगल बनाने के लिए primary में primary coil में 35 टन देने होंगे 41 नमबर से secondary में 100 टन 22 नमबर से और फिर डवल 6 का बनाना चाहते हैं तो primary से बनाएगा secondary में आपका 100 टन आ जाएगा 23 नमबर से फिर एक लूप आ जाएगा फिर 100 टन देने हैं 23 नमबर से उसके बाद 6 वोल्ट 2 एंपियर की बात करते हैं तो इसमें सिंगल बनाने के लिए primary में 24-18 टन देने हैं 38 नमबर से secondary में 70 टन देने है 18 नमबर से ठीक है 18 नमबर से 70 टन देने हैं आपका 6 वोल्ट 2 एंपियर बन जाएगा अगर आप डवल चाहते हैं तो डवल में आपको primary coil सेम रखना है secondary में आप 17 टन देना है 20 नमबर से फिर एक लूप दे देना है फिर 17 टन 20 नमबर से यहाँ पर फिर 6 वोल्ट 3 एंपियर की बात करते हैं 6 वोल्ट 3 एंपियर की तो 6 वोल्ट 3 एंपियर की बात करें तो सिंगल बनाने के लिए 2020 टन 36 नमबर से secondary के अंदर डालना है फिर 57 टन 18 नमबर से ठीक है और डवल 6 बनाने के लिए आपको फिर 2020 टन प्राइमरी में सेम ही रहेगा 36 नमबर से और secondary के अंदर आपको 57 टन 19 नमबर से फिर लूप 57 टन फिर 19 नमबर गेस से यह 57 करने 0.9 का बोबिन 31 नमबर लेमिनेशन तो यहाँ पर 6 वोल्ट 5 एंपियर का बनाने के लिए आपको सिंगल बनाना है तो आपको टन करना है 1580 ठीक है प्राइमरी में 33 नमबर गेस से और यहाँ पर 45 टन कर देने 16 नमबर से secondary में ठीक है 6 बनाना है तो प्राइमरी सेम रहेगा secondary में 45 नमबर 45 टन कर देने 17 नमबर से फिर लूफ फिर 45 टन 17 नमबर से एक इंच बोबिन 15 नमबर लेमिनेशन उसके बाद दोस्तो 4.5 4.5 वोल्टेज का बनाने के लिए 300 मम बनाने के लिए आपको सिंगल बनाना चाहते हैं तो आपको 900 टन देने है 49 नमबर से और secondary के अंदर 160 टन देने 27 नमबर से बोबिन 0.5 लेमिनेशन 17 नमबर और double बनाना चाहते है 4.5 वोल्ट तो primary सेम रहेगा secondary में 16 टन 39 नमबर से फिर एक लूप फिर 16 टन 39 नमबर से उसके बाद बात करते है 4.5 वोल्ट 500 में की 500 में का बनाना चाहते हैं तो primary के अंदर आपको सिंगल बनाने के लिए primary में आपको 57 पैतालिस टन डालने हैं 45 टन 45 नमबर गेश से और secondary में 125 टन 25 नमबर गेश से 0.625 बोबिन 17 नमबर लेमिनेशन और डबल बनाने चाहते हैं 4.5 वोल्ट और तो इसमें ये primary सेम रहेगा secondary के अंदर 125 टन 26 नमबर से फिर एक लूप फिर 125 टन 26 नमबर से इसके बाद दोस्तो 4.5 वोल्ट 750 में में बनाना चाहते हैं 750 में तो आपको सिंगल बनाने के लिए 4.5 वोल्ट 47 टन करने 44 नमबर से secondary में आपको 100 टन करने 24 नमबर से और यहाँ पे 4.5 डबल बनाने के लिए आपका primary से सेम रहेगा सेम टू सेम secondary में आपका 100 टन हो जाएंगे 25 नमबर से फिर एक लूप आएगा फिर 100 टन आपको देने 25 नमबर से अब बात करते हैं 3 वोल्ट 300 मह की 3 वोल्ट 300 मह की तो यहाँ पर 3 वोल्ट 300 मह बनाने के लिए सिंगल बनाने के लिए आपको primary में 9000 टन 50 नमबर गेश से secondary में 130 टन 26 नमबर गेश से वो डबल बनाने के लिए double 3 वोल्टेज बनाने के लिए 300 मह में primary आपकी सेम secondary में 130 टन 29 नमबर से फिर एक बीच में लूप फिर 130 टन 39 नमबर से ठीक है 0.312 गा बोबिन और एक नमबर लेमिनेशन और यहाँ पर आपको 3 वोल्टेज 500 मह में बनाना है तो फिर आपको सिंगल बनाने के लिए 7000 टन 43 नमबर से primary में secondary में 114 टन 24 नमबर से बोबिन 0.5 का लेमिनेशन 17 नमबर और डबल बनाना चाते हैं तो आपका primary सेम रहेगा secondary में 114 टन 26 नमबर से फिर एक लूप फिर 114 टन फिर 26 नमबर गेज से तो यह कुछ आपको मैंने डेटा बताया है 24 से लेके 3 वोल्टेज तक के काफी सारे डेटा बता दिये है ठीक है तो काफी सारी मोटी बुक थी तो काफी सारा time लगा और मैं बोलते बोलते परेशान हो गया हूं थोड़ा सा ठक गया हूं ठीक है दोस्तो बाकी data जो है इससे ज्यादा voltage की data है 24 वल्ट से ज्यादा की data है और बड़े transformer की data है तो उसकी वीडियो भी मैं जल्द upload करूँ गा चैनल के उपर तो आप वीडियो को जरूर देखें और आप इनका screen shoot ले सकते हैं आपके बहुत काम आने वाला है और हो सकेगा तो मैं एक PDF लोट गर दूँगा और लिंक वीडियो के डिस्क्रैप्शन में डाल दूँगा ठीक है या आपको मुझे कमेंट कर सकते हैं आपको डेटा बुक चाहिए तो फिर मैं आपको भेज दूँगा और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर करें दोस्तों में शेयर करें फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ अगले पार्ट के साथ जय हिन जय भारत